दोस्तों नमस्कार, मैं VinaySingh. दोस्तों आज शिक्षक दिवस है और मेरे जीवन निर्माण में जिन भी शिक्षकों, जिन भी गुरुओं की भूमिका रही है, मैं उन सबको सादर प्रणाम करता हूं और आभार प्रकट करता हूं। दोस्तों मुझे याद आता है आईआईटी रुड़की में पढ़ाई के दौरान हमारे एक परम आदरणीय गुरु थे जिनका नाम था doctor D R Kohli. Electrical engineering के प्रमुख स्तंभों में से एक थे। दोस्तों जब वो, वो रिटायर हुए थे तो मैंने एक विदाई गीत उनको समर्पित करते हुए लिखा था। मैं आज उन्हें याद करते हुए और सारे शिक्षकों को याद करते हुए ये विदाई गीत आपके सामने प्रस्तुत करता हूँ, सुनिएगा। इस महफिल के मधुर गीत में हम, इस महफिल के मधुर गीत में हम महफिल को क्यों ना फ़िदा करें, जो जिए हमें जीवन देकर हम कैसे उनको विदा करें, जो जिए हमें जीवन देकर हम कैसे उनको विदा करें। इस गुलशन की हरियाली को पतझड़ को अपनाने क्यों दें, इस गुलशन की हरियाली को पतझड़ को अपनाने क्यों दें, यूं वक्त की हल्की आंधी में पत्तों को उड़ जाने क्यों दें। इस गुलशन की हरियाली को पतझड़ को अपनाने क्यों दें, यूं वक्त की हल्की आंधी में पत्तों को उड़ जाने क्यों दें। फूलों में बसी हुई खुशबू, फूलों में बसी हुई खुशबू फूलों से कैसे जुदा करें, जो जिए हमें जीवन देकर हम कैसे उनको विदा करें, जो जिए हमें जीवन देकर हम कैसे उनको विदा करें। हम झुके कदम चूमे उनके या गर्व से सर ऊंचा रखें, हम झुके कदम चूमे उनके या गर्व से सर ऊंचा रखें, नयनों से नीर बहाएं या सीने में दर्द छुपा रखें। हम झुके कदम चूमे उनके या गर्व से सर ऊंचा रखें, हम झुके कदम चूमे उनके या गर्व से सर ऊंचा रखें, नयनों से नीर बहाएं या सीने में दर्द छुपा रखें, नयनों से नीर बहाएं या सीने में दर्द छुपा रखें। हम पर असीम स्नेह कर्ज ऋण कैसे उनका अदा करें, हम पर असीम स्नेह कर्ज ऋण कैसे उनका अदा करें, जो जिए हमें जीवन देकर हम कैसे उनको विदा करें, जो जिए हमें जीवन देकर हम कैसे उनको विदा करें। इस महफिल के मधुर गीत को हम महफिल में क्यों ना फ़िदा करें। जो जिए हमें जीवन देकर हम कैसे उनको विदा करें। जो जिए हमें जीवन देकर हम कैसे उनको विदा करें। बहुत बहुत धन्यवाद।
Please subscribe to my channel and click the bell icon to get notified whenever I come with a new video.